हेलो फ्रेंड, Purna Dhaba में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आपने आलू टिक्की चाट तो कई बार बाहर खाई होगी। आज मैं आपको इतने आसान तरीके से घर में चाट बनाना बताऊंगी और वो भी इतने अच्छे तरीके से। तो एक बार इस साफ़ सुथरे तरीके से चाट बनाकर देखिए, आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएगी। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में कमेंट लिखना ना भूलें। ठेले वाली चाट बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कप ये छोटे वाले चने लिए हैं। फ्रेंड्स, कॉमर्शियल यूज़ में या ठेले वाले भी ये छोटे वाले चने का ही यूज़ करते हैं। इसे एक बड़े बर्तन में लेकर हम इसमें दो तीन गिलास पानी डालकर ओवरनाइट या सात से आठ घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे। से आठ घंटे बाद देखिए चने अच्छे से भीग गए हैं। अब इसे एक कुकर में ले लेंगे और साथ ही साथ इसमें दो गिलास पानी डाल देंगे और एक चम्मच नमक डालकर इसमें चार से पाँच बिसिल लगा लेंगे। जब तक हमारे कुकर में बिसिल आ रही है, इधर मैंने एक मिक्सी का जार लिया है, उसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया, ये मैंने एक छोटा सा अदरक का पीस, तीन से चार हरी मिर्चें। फ्रेंड्स, खट्टी चटनी थोड़ी तीखी अच्छी लगती है, इसलिए मैंने मिर्चें ज़्यादा यूज़ की है। अगर आप कम मिर्च खाते हैं तो कम यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा इमली का टुकड़ा और ये मैंने सात से आठ लहसुन की बड्स ली हैं। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे पूरी तरीके से स्किप कर सकते हैं। एक टमाटर डाल देंगे और एक चम्मच इसमें नमक डाल देंगे, एक थोड़ा सा पानी डाल देंगे और सभी चीज़ों को बिल्कुल बंद करके महीन पीस लेंगे। और ये देखिए मेरी खट्टी चटनी बनकर तैयार हो गई है। इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। अब खट्टी चटनी बनकर तैयार हो गई है। इधर हम अपनी मीठी चटनी बनाते हैं। इसके लिए मैंने सौ ग्राम इमली को ओवरनाइट के लिए भिगो कर रख दिया था। इसे हाथ से रगड़कर इसका सारा गूदा निकाल लेंगे। आप चाहें तो इसे पानी में उबाल भी सकते हैं। अच्छे से रगड़कर सारा गूदा निकल जाएगा। और अब इसे एक स्ट्रेनर से अच्छी तरीके से छान लेंगे और हम इमली का पानी निकाल लेंगे और गूदा अलग कर देंगे।
और ये देखिए सारा इमली का पानी मिल हमें मिल गया है और गूदा मैंने अलग हटा दिया है। अब इसे हम गैस पर रख देंगे और इसमें मैंने एक कटोरी गुड़ डाला है। सौ ग्राम इमली के गूदे के साथ हम ढाई सौ ग्राम गुड़ का यूज़ करेंगे। आप चाहें तो ये चीनी में भी बना सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच सफ़ेद नमक, आधा चम्मच काला नमक। फ्रेंड्स, इसमें काले नमक का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, इसलिए इसे ज़रूर डालिएगा। आधा चम्मच जीरा पाउडर और सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर कर खौला लेंगे। आप चाहें तो मीठी चटनी और खट्टी चटनी एक दिन पहले भी बनाकर रख सकते हैं। अब इसमें थोड़ा खौला आ गया है, इसमें दो चम्मच पिसी हुई सौंफ डाल देंगे और आधा चम्मच हींग डाल देंगे और इन्हें भी अच्छी तरीके से पका लेंगे। अब अपनी सोट को हम दस से पंद्रह मिनट तक अच्छे से बॉईल होने देंगे। और ये देखिए सोट अच्छे से खौलने लगी है और दस मिनट पंद्रह मिनट हो गए हैं और सोट आधी से भी ज़्यादा कम हो गई है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और इसके ऊपर मैंने थोड़े से तरबूजे के बीजे डाल दिए हैं। अगर आपके पास नहीं हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और ये देखिए हमारी मीठी सोट बनकर तैयार हो गई है। इसे पूरी तरीके से ठंडा कर लेंगे। इधर मैंने एक कटोरी दही लिया है, उसमें आधा चम्मच चीनी डाल देंगे और चीनी को अच्छी तरीके से दही में फेंट लेंगे। फ्रेंड्स, इस समय दही को बिल्कुल भी मिक्सी के में मत चलाइएगा, हाथ से ही इसे अच्छे से फेंट लीजिएगा। और ये देखिए हमारा दही भी अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। इधर हमारे चनों में भी सीटी आ गई है और मैंने गैस का फ्लेम अभी बंद नहीं किया है। इन्हें हल्की गैस पर हम ऐसे ही उबाल लेंगे। इसमें मैं दो गिलास पानी और डाल दूंगी। चने हमारे अच्छे से उबल गए हैं और इन्हें थोड़ा सा मैश कर लेंगे और इन्हें अभी अच्छे से पकने देंगे जब तक इसमें से खूब लस नहीं निकल जाता और चने बिल्कुल गाढ़े नहीं हो जाते। फ्रेंड्स, बाज़ार वाले भी हल्की गैस पर चनों को धीरे धीरे पकने देते हैं, जिससे चनों में बहुत अच्छा स्वाद आता है। साथ ही साथ इसमें एक चम्मच प्याज डाल देंगे, थोड़ी सी हरी मिर्च और थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़े से मसाले भी डाल सकते हैं। मैंने इसे सादा ही रखा है क्योंकि मसाले बहुत जगह यूज़ होंगे।
और चनों को खूब अच्छे से गाढ़ा कर लेंगे। ये देखिए चने कितने अच्छे से गाढ़े हो गए हैं। इसे लो फ्लेम पर ऐसे ही गाढ़ा होने देते हैं। तब तक मैंने एक मिक्सी का जार लिया है, उसमें अपनी एक कटोरी फ्रेश मटर ली है। आजकल मटर का सीज़न है और जा, चाट जाड़ों में ही अच्छी लगती है। इसमें मैंने आधी कटोरी आलू भुजिया डाल दी है और दोनों को बिल्कुल दरदरा पीस लिया है। अब गैस पर एक पैन लिया है, उसमें एक चम्मच बड़ा ऑयल लिया है। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे और अब इसमें एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच हींग डाल देंगे और अपनी दरदरी पिसी हुई मटर डाल देंगे। फ्रेंड्स, मैं आज मैं टिक्कियों में मटर की स्टफिंग भरूंगी। अगर आप सिंपल टिक्की खाना चाहते हैं तो इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं। इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे और सभी मसालों को अच्छे से मटर के साथ मिक्स कर देंगे और अपनी स्टफिंग को खूब अच्छे से भून लेंगे ताकि इसमें से सारा मॉइस्चर ख़त्म हो जाए। और ये देखिए स्टफिंग अच्छे से भुनने लगी है। और अब इसमें मैं दो चम्मच के करीब अमचूर पाउडर डाल दूंगी और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए हमारी मटर की स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। इसे पूरी तरीके से ठंडा कर लेंगे। गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और इसे पूरी तरह ठंडा होने रख दीजिए। इधर मैंने एक किलो के करीब उबले हुए आलू लिए हैं और इन्हें छीलकर मैंने थोड़ी देर फ्रीज में रख दिया था ताकि इनमें से सारा मॉइस्चर ख़त्म हो जाए। और इसे अब एक बड़े वाले कद्दूकस से हम सारे आलूओं को अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। ये देखिए मैंने अपने सारे आलूओं को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। अब एक किलो आलू के साथ मैंने एक कटोरी का कॉर्नफ्लोर लिया है, या फिर आप अरारोट का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक किलो आलू के साथ लगभग सौ ग्राम अरारोट की ज़रूरत पड़ती है। और अच्छे से आलूओं में अरारोट मिक्स हो गया है। और ये देखिए अच्छे से पूरे आलूओं में अरारोट मिक्स हो गया है। अब हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगाकर हम इसकी थोड़ी बड़ी बड़ी टिक्कियाँ बना लेंगे। इसकी टिक्कियाँ थोड़ी आलू की टिक्कियाँ थोड़ी बड़ी ही बनती हैं, बाज़ार में थोड़ी बड़ी टिक्कियाँ ही मिलती हैं, इसलिए मैंने बड़ी टिक्कियाँ ही बनाई हैं। अगर आप छोटी टिक्की बनाना चाहते हैं तो छोटी भी बना सकते हैं। सारी टिक्कियाँ ऐसे ही बनाकर रख लीजिए।
और ये देखिए मैंने अपनी सारी टिक्कियाँ बनाकर रख ली हैं। अब एक टिक्की हाथ में लेकर उसे हाथ से अच्छे से फैला लेंगे, ये आराम से फैल जाएगी। और इसमें एक चम्मच मटर की स्टफिंग भर देंगे और इसे अच्छे से गोल कर देंगे। और देखिए अच्छे से टिक्की बनकर तैयार हो गई है। ऐसे ही दूसरी टिक्की में भी एक चम्मच स्टफिंग भर देंगे और सारी टिक्कियाँ ऐसे ही बनाकर रख लेंगे। ये देखिए मेरी सारी टिक्कियाँ बनकर तैयार हो गई हैं। और अब मैंने ये एक प्लेट में कॉर्नफ्लोर लिया है। इन इन सारी टिक्कियों को हम कॉर्नफ्लोर से थोड़ा सा कोट कर देंगे। फ्रेंड्स, बाज़ार वाले भी इसे ऐसे ही कोट कर कर रखते हैं ताकि उनकी टिक्कियाँ खूब करारी बने। और ये देखिए मैंने सारी टिक्कियों को कोट करके रख लिया है। अब इधर मैंने एक बड़ा तवा लिया है। अगर आपके पास ऐसा तवा नहीं हो तो आप नॉन स्टिक तवे का भी यूज़ कर सकते हैं। और उसमें थोड़ा सा घी डाल देंगे। घी को अच्छे से गर्म होने देंगे। और अब इसमें अपनी टिक्कियाँ डाल देंगे। एक बार में जितनी टिक्कियाँ आ जाए उतनी टिक्कियाँ इसमें डाल दीजिए। और ये देखिए एक साथ मेरी छः से सात टिक्कियाँ बनकर तैयार हो जाएंगी। आपकी पूरी फैमिली एक साथ भी अगर चाट खाने बैठी हो तो आप एक साथ बनाकर रख सकते हैं। इस तरीके से आप चाट बनाएंगे तो आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएगी। फ्रेंड्स, मैंने जब भी ये चाट बनाई है मेरे घर में सभी को बहुत पसंद आई है। एक बार इस तरीके से चाट बनाकर देखिएगा। और टिक्कियों को हल्की गैस पर हम अच्छे से सेक लेंगे। एक तरफ अच्छे से सिक जाने के बाद इन्हें दूसरी तरफ पलट देंगे। और ये देखिए कितने अच्छे से टिक्कियाँ सिकने लगी हैं। सारी टिक्कियों को ऐसे ही सेक लेंगे और थोड़ा सा स्पैचुला से इसे प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से अंदर तक करारी हो जाए। सारी टिक्कियों को फ्लैट कर देंगे। फ्रेंड्स, इस तरीके से आप टिक्की बनाएंगे तो इसमें ऑयल भी बहुत कम लगता है। और ये देखिए कितनी अच्छे से टिक्कियाँ बनके तैयार हो रही हैं। इन्हें बार बार उलट पुलट करके हम अच्छे से सेक लेंगे।
आप इन्हें जितना प्रेस कर सकते हैं उतना प्रेस कर दीजिए ताकि ये अंदर तक अच्छे से सिक जाए। और ये देखिए कितनी अच्छे से टिक्कियाँ सिक गई हैं, बिल्कुल एकदम करारी लाल हो गई हैं। और दूसरी तरफ से भी इन्हें अच्छे से सेक लेंगे। अब जो टिक्कियाँ सिक गई हैं उन्हें साइड में करते जाइए ताकि उसमें से घी निकल जाए। और जो नहीं सिकी हैं उन्हें बीच में कर दीजिए ताकि ऑयल के वो भी टिक्कियाँ अच्छे से लाल हो जाएं। और ये देखिए सारी टिक्कियाँ बनके तैयार हो गई हैं। अब मैंने ये एक चाट वाला कुल्हड़ लिया है, इसमें मैं तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी सी स्टफिंग हुई है। टिक्कियों को इसमें तोड़ कर डाल देंगे। चाट वाले भी इस टिक्कियों को ऐसे ही तोड़ कर रखते हैं। अब इसमें अपने गरम गरम छोले डाल देंगे। फ्रेंड्स, छोलों को भी गरम होने दीजिएगा। और इसमें अपनी मीठी सोट डाल देंगे। सोट देखिए कितनी अच्छे से गाढ़ी हो गई है। एक चम्मच खट्टी चटनी, थोड़ा सा प्याज डाल देंगे। ये मैंने पत, बिल्कुल महीन प्याज काट लिया था, ये इसमें डाल देंगे। अब इसमें फिटा हुआ थोड़ा सा दही डाल देंगे और थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। अगर आप मिर्च नहीं खाना चाहते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन चाट थोड़ी चटपटी अच्छी लगती है इसलिए मैंने इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च डाल दी है। और थोड़ी सी ये मैंने ग्रेट की हुई मूली डाल दी है, थोड़ी सी हरी मिर्चें और थोड़ी सी अदरक डाल दी है। अब इसमें सबसे बाद में थोड़ी सी आलू भुजिया डाल देंगे। और ये लीजिए हमारी एकदम ठेले वाली चाट बनकर तैयार है। फ्रेंड्स, एक बार इस तरीके से चाट बनाकर देखिए, आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएगी। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना ना भूलें।